सो लास्ट क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था प्लेन मिरर के बारे में। प्लेन मिरर से जुड़ी हुई जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स थी उसे हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। आज के क्लास में हम देखने वाले हैं कि Spherical Mirrors किसे कहते हैं, इनसे रिलेटेड जितने भी टर्म्स हैं उसे आज हम पढ़ लेंगे। सो Spherical mirror किसे कहा जाता है? एक ऐसा मिरर जिसका जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस हो वो एक कर्व हो, तो ऐसे किसी भी मिरर को कहा जाएगा एक Spherical mirror या फिर कर्व्ड मिरर्स भी इन्हें कहते हैं। प्लेन मिरर के अंदर जो स्फेरिकल पार्ट था, मींस जो रिफ्लेक्टिंग पार्ट था वो एक प्लेन था, जबकि कर्व्ड मिरर्स के अंदर जो रिफ्लेक्टिंग साइड है वो एक कर्व होता है। सो ये डिफरेंस है। डेफिनेशन की अगर बात करें, सो एक ऐसा मिरर जिसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस कर्व हो या फिर a mirror which is part of a hollow glass sphere. तो हॉलो ग्लास स्फीयर क्या होता है इसे हम डायग्राम से समझते हैं। सपोज कि अगर हमारे पास यहाँ एक ग्लास का स्फीयर हो, this is a glass sphere, शीशे से बना हुआ एक स्फीयर है। जिस तरीके का फुटबॉल होता है, फुटबॉल रबर से बना होता है, हम इमेजिन कर लेते हैं कि हमारे पास ग्लास से बना हुआ एक स्फीयर है। सो, अगर इस स्फीयर के किसी एक पार्ट को कट कर दिया जाए, सपोज कि हम लोग यहां से पार्ट को कट करें एंड अगर इस साइड से भी पार्ट को कट करें, तो किसी भी साइड से अगर हम इसके पार्ट को कट करें और उस पोर्शन को अगर अलग कर लिया जाए, यहां से इस पोर्शन को अगर मैं यहां से अलग करके कुछ ऐसे हटा लूं, सो ये कुछ ऐसा देखने को हमें मिलेगा। और अगर हम इसे अगर यहां से अलग करें सो कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। सो अभी भी ये ग्लास है, अभी इसे Spherical Mirrors नहीं कहेंगे। बट अगर हम इन्हीं पार्ट्स का, ये जो ग्लास का पार्ट मिला हमें ग्लास स्फीयर से जिसे हम लोगों ने कट करके अलग किया, अगर हम इसे एक साइड से पेंट कर दें, किसी एक साइड से अगर इसकी पॉलिशिंग कर दें, तो यही बन जाएगा हमारा Spherical mirror. और किस साइड से हम पेंट करेंगे ये डिपेंड करेगा कि वो Concave बनेगा या कॉन्वेक्स बनेगा, लाइक that. सो ऐसे बनाते हैं किसी भी Spherical mirror को। नाउ अगर हम दोनों ही पार्ट से ये देखें कि Concave एंड कॉन्वेक्स कैसे बनता है, सो हम दोनों ही पार्ट्स को लेकर आते हैं यहां पर Concave mirror के अंदर, लाइक दिस। Concave mirror में पहला पार्ट ये कुछ ऐसे आ गया एंड सेकेंड पार्ट भी हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं Concave mirror के अंदर। ठीक इसी तरीके से convex mirror के लिए भी हम दोनों पार्ट्स को ड्रॉ कर लेते हैं। सो, पहला पार्ट कुछ ऐसा है एंड सेकेंड पार्ट कुछ हम लोग ऐसे ड्रॉ कर लेते हैं, लाइक that. सो अब हम समझते हैं Concave एंड convex mirror कैसे बनेगा। सो, अगर इससे हमें Concave mirror बनाना हो तो Concave mirror का डेफिनेशन ये कहता है कि Concave mirror का जो रिफ्लेक्टिंग साइड है, जिसे भी हम रिफ्लेक्टिंग साइड बनाना चाहें, वो रिफ्लेक्टिंग साइड जो है वो अंदर की तरफ बल्ज्ड होना चाहिए, अंदर की तरफ दबा होता है उसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस। सो अगर इसे, इस पार्ट को हम फिर से ग्लास की तरह अगर कंसिडर करें, इससे मैं पूरा ग्लास स्फीयर अगर बनाना चाहूं तो कुछ ऐसा बनेगा, लगभग लगभग कुछ ऐसा। ये ग्लास स्फीयर का पार्ट था जिस ग्लास स्फीयर से हम लोगों ने कट किया, वापस से मैंने स्फीयर को ड्रॉ करने की कोशिश की है। सो, इस ग्लास स्फीयर में अगर हम अंदर वाले पार्ट को रिफ्लेक्टिंग साइड बनाना चाहते हैं, ये रिफ्लेक्टिंग साइड है अगर, तो इसका मतलब हमें बाहर से इसे पेंट करना होगा, इस साइड से इसे पेंट करना होगा, ताकि ये जो अंदर वाला पोर्शन बना, दिस पोर्शन, ये जो बनेगा वो रिफ्लेक्टिंग साइड बनेगा। और फिर हम चाहें तो इस डॉटेड लाइन को हटा सकते हैं।
सो ये बनकर तैयार हुआ हमारे लिए Concave mirror. ठीक इस तरह अगर हम यहाँ पर भी वही काम करें तो पहले मैं इस ग्लास स्फीयर को कंप्लीट करने की कोशिश करता हूँ, ये लगभग कुछ ऐसा बनेगा। एंड इस ग्लास स्फीयर का जो अंदर वाला पोर्शन है वो हमें Concave mirror की तरह बनाना है, यानी कि Concave mirror में जो रिफ्लेक्टिंग साइड होता है वो अंदर की तरफ बल्ज होता है। सो ये इसका रिफ्लेक्टिंग साइड है, अंदर की तरफ है ये, इसका मतलब हमें यहाँ पर भी बाहर से ही पेंट करना होगा। सो ये बनकर तैयार हुआ Concave mirror. अब हम चाहें तो इस डॉटेड लाइन को हटा सकते हैं। लुक, तो ये दोनों ही मिरर्स हमारे पास Concave mirror है। वाई Concave mirror? Because यहाँ पर जो रिफ्लेक्टिंग साइड है, जहाँ पर मैंने एरो ड्रॉ किया है, वो अंदर की तरफ दबा हुआ है, अंदर की तरफ धंसा है, इसे हम कहते हैं bulged inwards. Now coming on to convex mirror. So convex mirror का डेफिनेशन ये कहता है कि convex mirror is that mirror in which the reflecting side is bulged outwards. यहाँ पर जो रिफ्लेक्टिंग साइड होगा वो बाहर की तरफ निकलना चाहिए। सो, अगर मैं यहाँ पर ग्लास स्फीयर को कंप्लीट करूँ, इसे हम फिर से बना लेते हैं यहाँ पर। अगर यहाँ पर मैं ग्लास स्फीयर को कंप्लीट करूँ तो ये ग्लास स्फीयर लगभग लगभग कुछ ऐसा बनेगा। थोड़ी देर के लिए आप इसे इमेजिन कर लो कि ये ग्लास स्फीयर है। नाउ इसका जो रिफ्लेक्टिंग साइड है convex mirror के डेफिनेशन के अकॉर्डिंग, वो रिफ्लेक्टिंग साइड बाहर की तरफ होना चाहिए। ये है इसका रिफ्लेक्टिंग साइड। तो अगर इसे रिफ्लेक्टिंग साइड बनाना है, बाहर की तरफ बल्जिंग दिखाना है, यानी कि हमें इसे अंदर से पेंट करना होगा। सो ये बनकर तैयार होगा हमारे पास convex mirror. और अब हम इसे डॉटेड लाइन को हटा देते हैं यहाँ से। Now this is a convex mirror because इसका रिफ्लेक्टिंग साइड बाहर की तरफ बल्ज्ड है। ठीक इसी तरीके से अगर हम यहाँ पर भी स्फीयर को कंप्लीट कर लें एंड हमें रिफ्लेक्टिंग साइड को बाहर की तरफ रखना है, तो ये है reflecting side, this is the reflecting side. It means कि हमें अंदर से इसे पेंट करना होगा, पॉलिश करना होगा। एंड हम इस डॉटेड लाइन को अब हटा देते हैं। सो ये डॉटेड लाइन मैं बस आपको एक्सप्लेन करने के लिए ड्रॉ कर रहा था, हमें ऐसे किस, किसी भी डॉटेड लाइन को ड्रॉ नहीं करना होता है। सो ये बनकर तैयार हुआ हमारे पास concave mirror and these both mirrors are convex in shape. ऐसे हम बनाते हैं concave and convex mirror. So हम इसे डिफाइन कर लेते हैं। मैं यहाँ से रब करता हूँ इसको, अब हमें इसकी जरूरत नहीं है। आप देख सकते हो कि दोनों ही पोर्शन से मैंने Concave भी बनाकर दिखाया एंड कॉन्वेक्स भी बनाकर दिखाया। इट टोटली डिपेंड्स कि हम उसे किस साइड से पेंट कर रहे हैं। Concave mirror के अंदर रिफ्लेक्टिंग सरफेस अंदर की तरफ बल्ज्ड है एंड कॉन्वेक्स के अंदर जो रिफ्लेक्टिंग साइड है वो बाहर की तरफ बल्ज है। ये रिफ्लेक्टिंग साइड ये बाहर की तरफ निकला होता है। सो, अब हम बात करते हैं डेफिनेशन की। The mirror whose reflecting surface whose reflecting surface is bulged inwards is called a concave mirror. The mirror whose reflecting surface is bulged outwards, bulged outwards is called a convex mirror. So ये हो गया हमारा डेफिनेशन। Concave मिरर के अंदर जो रिफ्लेक्टिंग साइड है वो अंदर की तरफ उसकी बल्जिंग होगी, वो अंदर की तरफ दबा होगा, एंड convex mirror में जो बल्जिंग होगा वो बाहर की तरफ होगा, आउटसाइड होगा। और किसका बल्जिंग हम चेक कर रहे हैं? हम चेक कर रहे हैं रिफ्लेक्टिंग सरफेस को, हम देख रहे हैं रिफ्लेक्टिंग सरफेस का हम डिफाइन कर रहे हैं। इसे एक और एग्जांपल से हम समझ सकते हैं। इसे आप सभी ने अपने किचन में जरूर देखा होगा। सपोज कि ये मेरे पास एक रे ऑफ लाइट है। सो Concave और ये वाला जो पोर्शन है वो Concave है एंड ये वाला पोर्शन कॉन्वेक्स है, बट इसे याद कैसे रखेंगे सो समझते हैं। सपोज ये रे ऑफ लाइट जब Concave पोर्शन में जाता है तो आप देखोगे कि Concave पोर्शन में ये रे ऑफ लाइट थोड़ा सा एंटर कर जाएगा, अंदर की तरफ चला जाएगा। आप यहां पर देखो तो ये कैप इस मार्कर का ये इस पोर्शन में अंदर की तरफ चला गया। तो ऐसा कोई भी मिरर जिसमें आप देखोगे कि लाइट उस मिरर के अंदर एंटर कर रहा है, थोड़ा सा भी लाइट का पोर्शन मिरर के अंदर जा रहा है, वो मिरर कहलाएगा एक Concave मिरर। लाइट मिरर के अंदर जा रही होगी। जबकि convex mirror में ऐसा नहीं होगा। convex mirror पर अगर रे ऑफ लाइट आएगा तो डायरेक्टली उसके रिफ्लेक्टिंग सरफेस पर आ जाएगा, लाइट इसके अंदर एंटर नहीं करता है। तो ऐसा कोई भी मिरर जहां पर ऐसा डायग्राम शो हो तो वो एक convex mirror होगा, जबकि Concave मिरर के अंदर लाइट थोड़ी सी एंटर होगी। तो आप ऐसे भी याद रख सकते हो। यहां पर भी अगर डायग्राम में देखिए तो लाइट जो है, अगर मैं यहां पर इस तरीके से डॉटेड लाइन बना दूं तो आप देखो कि लाइट यहां पर एंटर हो रहा है, लाइट इन दोनों ही मिरर्स के अंदर एंटर हो रहा है। तो ये दोनों ही मिरर्स Concave हैं, जबकि यहां पर लाइट को कहीं पर भी एंटर करने की जरूरत नहीं है। सो ये एक convex mirror है। सो, अब हम लोगों ने सीख लिया कि Concave मिरर किसे कहते हैं एंड convex mirror किसे कहते हैं। बट इसके रिगार्डिंग दो और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिसे आपको याद रखना है। लुक, जब भी हम डायग्राम को ड्रॉ करेंगे Concave एंड convex mirror, तो हम जानते हैं कि ये दोनों डायग्राम Concave मिरर का है एंड ये दोनों फिगर जो है वो convex मिरर के लिए दोनों ही सही है। बट हम ऐसा कोशिश करेंगे कि जब भी हम रे डायग्राम ड्रॉ करें या जब भी हमें Concave एंड convex mirror बनाना हो तो उसके रिफ्लेक्टिंग साइड को, जो मिरर का रिफ्लेक्टिंग साइड है, इस मिरर के लिए रिफ्लेक्टिंग साइड ये है, इस मिरर के लिए रिफ्लेक्टिंग साइड यहां, इस मिरर का रिफ्लेक्टिंग साइड ये है एंड यहां पर रिफ्लेक्टिंग साइड ये है। तो जो भी मिरर हम बना रहे हो, वेदर इट इज Concave और कॉन्वेक्स, रिफ्लेक्टिंग साइड को हम हमेशा लेफ्ट में दिखाएंगे। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन मैं आपको साइन कन्वेंशन में एक्सप्लेन करूंगा। अगर हम लेफ्ट साइड में बनाते हैं रिफ्लेक्टिंग साइड को तो हमारा रे डायग्राम सही बनेगा। सो इसलिए आप स्टार्टिंग से ही याद रखोगे कि जो लेफ्ट साइड रिफ्लेक्टिंग साइड अगर लेफ्ट साइड को फेस कर रहा है तो हम उसी डायग्राम को लेकर चलेंगे, यानी कि इस डायग्राम को मैं यहां पर रब कर देता हूं। हमें इसे नहीं ड्रॉ करना है Concave के केस में, हम इसे लेकर चलेंगे एंड convex मिरर के केस में हम इसे लेकर चलेंगे, बिकॉज ये दोनों ही साइड्स जो है रिफ्लेक्टिंग साइड्स हैं एंड दोनों ही साइड लेफ्ट साइड में है। This is the left side एंड यहां पर भी ये लेफ्ट साइड में ही रिफ्लेक्टिंग है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस। सो इस तरह का डायग्राम हम Concave एंड कॉन्वेक्स के लिए ड्रॉ करेंगे ताकि हमारा रे डायग्राम सही बने। सेकंड इंपॉर्टेंट बात, जो Concave मिरर होता है उसे हम कन्वर्जिंग मिरर भी कहते हैं। कन्वर्जिंग, वो लाइट रेज को कन्वर्ज कर रहा होता है। Concave मिरर पर अगर पैरेलल लाइट रेज जाएं तो Concave मिरर क्या करेगा कि उन लाइट रेज को एक सिंगल पॉइंट पर कन्वर्ज कर देगा। ये दोनों इंसिडेंट लाइट रेज ब्लैक में एंड रिफ्लेक्टेड लाइट रेज को मैंने रेड में ड्रॉ किया है। आप देखो कि रिफ्लेक्टेड लाइट रेज एक ही पॉइंट पर आकर मिल रहा है, एक ही पॉइंट पर कन्वर्ज हो रहा है। So it is also called a converging mirror. Whereas convex mirror is called a diverging mirror. ये लाइट रेज को डाइवर्ज करता है। ब्लैक रेज को देखिए, ये इंसिडेंट रेज हैं एंड आप देखोगे कि जो रिफ्लेक्टेड रेज है वो अलग-अलग डायरेक्शंस में डाइवर्ज कर रहा है। So it is a diverging mirror. So यहां पर हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया difference between concave and convex mirror. अब हम पढ़ लेते हैं some terms related to spherical mirrors.